नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूँ आपका पटेल भाई। Krishi Network के चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, किसान आजकल विज्ञान की सहायता से अपनी ज़मीन को, अपने खेत को सुनहरा खेत के प्रारूप में बदल रहा है, क्योंकि किसान आजकल सदियों से चले आए हुए फसलों को छोड़कर नई टेक्निक के और नए-नए फसल अपने खेतों में उसका उत्पाद कर रहा है। इसी का एक अच्छा उदाहरण नंदुरबार, यह महाराष्ट्र के एक छोटे से ज़िले में एक किसान ने अपने खेतों में ड्रैगन फ्रूट का उत्पादन लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ड्रैगन फ्रूट को किस तरह से उसने उत्पाद किया है। दोस्तों, आप यहाँ पर एक रिंग देख रहे हो जो सीमेंट की सहायता से बनी है और पोल देख रहे हो, ये पोल भी सीमेंट की सहायता से बनाकर उसका उपज लिया है, क्योंकि एक बार अगर आपने इसमें इन्वेस्ट किया तो आप 25 साल तक इसका उत्पादन ले सकते हो। हम इस फल में किस तरह से ज़मीन लगती है, किस तरह की सिंचाई करनी चाहिए या इसके लिए वातावरण कैसा होना चाहिए, इसकी जानकारी लेंगे। दोस्तों, सबसे पहले ड्रैगन फ्रूट यह विदेशी फल है। ये कैक्टस की नस्ल से निकलने वाला ड्रैगन फ्रूट हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छे प्रोटीन उपलब्ध कराता है और उसी के साथ साथ ये रात के समय में बहुत जल्दी से बढ़ता है, इसलिए इसे क्वीन ऑफ द नाइट भी कहा जाता है। दोस्तों, मुख्यतः यह फल कौन से देश में लिया जाता है तो थाईलैंड, वियतनाम, इजराइल और श्रीलंका में बहुत लोकप्रिय है। इसकी तकरीबन बाज़ार में कीमत है डेढ़ सौ से दो सौ रुपये किलो तक। दोस्तों, भारत में इसी वजह से इसका चलन बहुत बड़ा है। कम वर्ष वाले क्षेत्र में ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। ड्रैगन फ्रूट में औषधीय गुण भी मौजूद होते हैं। दोस्तों, ड्रैगन फ्रूट का कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है? Jam, ice cream, jelly, juice, wine भी बना सकते हैं। सौंदर्य प्रसाधनों के तौर पर भी हम फेस पैक के रूप में इसे इस्तेमाल किया कर सकते हैं। ड्रैगन फ्रूट के तीन प्रकार होते हैं। एक सफ़ेद रंग के गुद्दे वाला लाल रंग का फल, लाल रंग के गुद्दे वाला लाल रंग का फल, सफ़ेद रंग के गुद्दे वाला पीले रंग का फल। इस तरह से तीन प्रकार से ये दिखाई देता है। ड्रैगन फ्रूट उपोष्ण जलवायु पौधा है। फलों के विकास एवं पकने के समय गर्म एवं एवं शुष्क जलवायु की आवश्यकता होती है। दोस्तों, इसके लिए 50 से 75 सेमी वार्षिक औसत बारिश प्राप्त होती है तथा 25 से 32 डिग्री सेल्सियस तापमान इसके लिए बहुत उपयुक्त माना जाता है।
सूर्य प्रकाश बहुत ज़्यादा खेती के लिए अच्छा नहीं माना जाता। सूरज की रोशनी जिन इलाकों में ज़्यादा हो, उन इलाकों में बेहतर उपज के लिए छायादार जगह में इसकी खेती की जा सकती है। दोस्तों, इसके लिए मिट्टी कैसी होनी चाहिए? ड्रैगन फ्रूट तो विभिन्न प्रकार के मिट्टी के अंदर मृदाओं में उगाया जा सकता है। जैसे हम अच्छे जल निकास वाली रेतीली दोमट मिट्टी में इसका उत्तम तरह से उत्पादन ले सकते हैं। बेहतर जीवाश्म जहाँ पर हो, जल निकासी वाली बलुआई मिट्टी हो, तो हम बेहतर तरीके से इसका उत्पादन ले सकते हैं। और भारी मृदाओं से हल्की मृदाओं में, मतलब भारी मिट्टी से हल्की मिट्टी में इसका उत्पादन अच्छा आता है। ड्रैगन फ्रूट की खेती के लिए मिट्टी का पीएच मान साढ़े पाँच से लेकर सात तक उपयुक्त माना जाता है। और उसी तरह से जब हम खेत की जुताई करते हैं तो जैविक कंपोस्ट अनुपात अनुसार मिट्टी में दिया जाना चाहिए। एक हेक्टर में कम से कम सत्तर से अस्सी टन अच्छी सड़ी हुई खाद इसमें बिखेर देना चाहिए। और सबसे पहले तो मिट्टी का परीक्षण कर लेना बहुत आवश्यक है। ड्रैगन फ्रूट की बुआई किस तरह से की जाती है? दो बाय दो मीटर की दूरी या पचास बाय पचास सेंटीमीटर आकार के गड्ढे मई के महीने में खोद कर पंद्रह दिनों के लिए उसे खुले छोड़ देना चाहिए ताकि गड्ढों को अच्छे से धूप मिल सके और उसके अंदर जो हानिकारक चीज़ें हैं, कीड़े मकोड़े हैं, रोगाणु हैं, इनकी, इनको नष्ट किया जा सके। ड्रैगन फ्रूट की खेती बुआई का सबसे सामान्य तरीका है उसे काट कर लगाना। और जो गुणवत्तापूर्ण पौधे की छटाई से ड्रैगन फ्रूट के सैंपल तैयार करना चाहिए, तकरीबन 20 सेमी लंबे होना चाहिए। जैसे हम पौधों को सूखे गोबर के साथ मिलाकर मिट्टी, बालू, गोबर के साथ एक रेशो एक रेशो दो के अनुपात मिलाकर रोप देना चाहिए। जैसे हम कंपोस्ट खत गड्ढों में 100 ग्राम सुपर फास्फेट भी डालते हैं और हमेशा हमें यह बात ध्यान में रखना चाहिए कि एक एकड़ खेत में ज़्यादा से ज़्यादा हम 1700 ड्रैगन फ्रूट के पौधे लगा सकते हैं। इन पौधों को तेज़ी से बढ़ने में मदद करने के लिए हम सपोर्ट के लिए हम हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सीमेंट के पोल और सीमेंट की रिंग बनाई गई है। वैसे ड्रैगन फ्रूट जो है वो जून, जुलाई या फरवरी, मार्च में लगाए जाते हैं, पर ज़्यादा बारिश सर्दी वाले इलाकों में सितंबर या फरवरी, मार्च में लगाना चाहिए, जब तक पौधे अच्छी तरह से पनप ना जाए। और दोपहर बाद हल्की सिंचाई करनी चाहिए। अभी किस तरह से ड्रैगन फ्रूट की सिंचाई होना चाहिए? अन्य जो फसल होती है उनके ज़रिए ड्रैगन फ्रूट को बहुत ही कम पानी लगता है। रोपाई के तुरंत बाद पानी दे फिर एक सप्ताह के बाद भी दिया तो भी चलता है और उसके लिए एक ड्रिप होना बहुत आवश्यक है। ड्रैगन फ्रूट को ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती और जैसे हम देखते हैं कि खाद की खुराक मिट्टी की जांच के बाद ही दे, देना चाहिए, क्योंकि उसमें के पोषण तत्व हमें पता चल जाते हैं। 15 से 20 किलो जैविक कंपोस्ट खत दिया गया तो बहुत ही अच्छा रहता है और इसके बाद प्रत्येक साल हम दो किलो जैविक खाद बढ़ा सकते हैं या रासायनिक खाद की ज़रूरत पड़ने पर आप दे सकते हो। फूल आने से लेकर फल आने तक, यानी फूल आने के ठीक पहले, मतलब अप्रैल फल आने के समय जुलाई अगस्त और फल तोड़ने के दौरान दिसंबर में तक इस अनुपात के रासायनिक खाद दिया जाना चाहिए। और ड्रैगन फ्रूट के फूल एवं फल, जैसे हम बात कर रहे हैं कि पौधों में मई जून के महीने में फूल लगते हैं और अगस्त से दिसंबर तक फल आते हैं, तो एक महीने में जैसे हम ड्रैगन फ्रूट तोड़ सकते हैं। इस अवधि में पेड़ से कम से कम पाँच छः बार फल तोड़े जाते हैं। फल तोड़ने लायक होने पर वो आसानी से हमें समझ में आ सकता है। जैसे सत्तर प्रतिशत अगर वो लाल या पीला रंग का हो जाए तो उसे तोड़ना चाहिए और जैसे तीन से चार दिन के अंदर में फलों को तोड़ना उपयुक्त होता है। ड्रैगन फ्रूट की उपज जैसे हम देखते हैं कि सीजन में तीन से चार बार यह फल देता है और वज़न लगभग 300 से 800 ग्राम तक होता है। 50 से 120 फल लगते हैं, जिसका अनुमानित वजन 20 से 30 किलो हो सकता है। या हम अगर मान ले तो फलों का कम से कम वजन 20 किलो मान लेते हैं तो भी हमें 6000 किलो फल प्रति एकड़ प्राप्त होता है और बाज़ार में 200 से 250 या 300 तक इसका दाम मिलता है। तो शुद्ध रूप से हमें 6 से 8 लाख रुपए इससे मुनाफा मिल सकता है। और इसमें बीमारियां ही किस प्रकार की नहीं होती, अभी तक ड्रैगन फ्रूट में किसी भी तरह की बीमारी नहीं देखी गई है। दोस्तों, हम इसमें दुगना फ़ायदा ले सकते हैं और इस खेती के अंदर हम जो दो ड्रैगन फ्रूटों के बीच में फासला होता है उसके बीच में हम दूसरी फसल ले सकते हैं। यहाँ पर इस किसान ने मिर्च की फसल ली हुई है, हमें दिखाई देती है और मिर्च भी इतनी बढ़िया है कि उसे भी उसे लाखों का नफ़ा मिल सकता है। दोस्तों, एक बार अगर हमने ड्रैगन फ्रूट लगा दिया तो वो 25 से 30 साल तक हम इसका उत्पादन ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन लिया जा सकता है। आपको एक बार इन्वेस्ट करना है, अगर एक बार इन्वेस्ट हो जाता है तो आप 25 से 30 साल तक अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। एक साल में 6 से 8 लाख रुपए प्रति एकड़ के हिसाब से आप पैसा कमा सकते हैं हो। क्योंकि किसान की तरक्की अगर करना है तो हमें विज्ञान के साथ से चलकर विज्ञान की सहायता से ही आगे बढ़ना होगा और नए-नए फसलों को लाना होगा, क्योंकि पारंपरिक फसल में खर्चा ज़्यादा और उत्पादन कम हो चुका है। अगर नई टेक्निक का यूज करते हैं तो हमें खर्चा कम और मुनाफा ज़्यादा मिलता है। दोस्तों, इस किसान ने विज्ञान की सहायता से बहुत अच्छी तरीके से अपनी खेती को विकसित की है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि गोबर खाद इतना अच्छा मिला गया, मिलाया गया है और यहाँ पर इस ड्रैगन फ्रूट को किस तरह से ब्रांचेस आने की शुरुआत हो रही है, ये भी हम देख सकते हैं। जो नए तरीके के किसान हैं, नई तकनीक का यूज कर रहे हैं, इन किसानों से हमें जानकारी मिलती है और हमारे चैनल के ज़रिए हम आप हर किसान तक इसको प्रोवाइड करते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक करें और शेयर करें। मैं पटेल भाई आज का विषय यहीं पे समाप्त करता हूँ और Krishi Network को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। धन्यवाद।